पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के संपूर्ण प्रदेश में पैंतालीस नए प्रकरण आए हैं, जबकि बीस लोग ठीक होकर अपने अपने घरों की ओर, गंतव्य की ओर गए हैं। एक्टिव केस संपूर्ण मध्य प्रदेश में दो सौ उन्नीस बचे हैं। जो सैंपल कलेक्शन पिछले चौबीस घंटे में हुआ वो सात हज़ार सात सौ तिरसठ लोगों का सैंपल हुआ है। संक्रमण दर हमारी वर्तमान में ज़ीरो पॉइंट फाइव एट है, जबकि रिकवरी दर हमारी अंठानवे पॉइंट सात पर स्थिर बनी हुई है। वर्तमान में कोई भी चौबीस घंटे में पुलिसकर्मी संक्रमित नहीं हुआ है। कुल एक पुलिसकर्मी एक्टिव केस है। पिछले चौबीस घंटे में जो वैक्सीनेशन हुआ है संपूर्ण प्रदेश में वो उन्नीस हज़ार दो सौ छः है। अभी तक कुल वैक्सीनेशन जो हुआ है ग्यारह करोड़ इक्यासी लाख तेईस हजार सात लोगों को कुल वैक्सीनेशन हुआ है। और आपके ध्यान में डाल रहा था, N I A national investigation agency की ब्रांच अब मध्य प्रदेश में जल्दी खुल जाएगी। हमारे आतंकी संगठन जो हैं इन्वेस्टिगेशन इनका वो करेंगी, जैसे जे एम बी का उनके पास गया है, सूफा का उनके पास गया है, इस तरह के आतंकी संगठनों के लिए ये ब्रांच मध्य प्रदेश में खुलने जा रही है।
ने विशेष दौरा निरस्त किया है और जानकारी भी दी है इसको लेकर। पिछड़ा वर्ग हितों को ध्यान में रखते हुए सरकार सरकार।
पिछड़े वर्ग के हितों के लिए ये सरकार का संकल्पित है और माननीय मुख्यमंत्री जी ने ये विषय सुप्रीम कोर्ट का बहुत गंभीरता से लिया है, इसलिए अपनी यात्रा को स्थगित कर दी है।
सर, सिवनी मामले में प्रशासनिक अधिकारियों को डिटेक्ट किया गया है, वहीं जो मुख्य आरोपी हैं उनका नाम उजागर नहीं कर रही है भारतीय जनता पार्टी, और साथ में जो अन्य अपराधियों के साथ जैसे कार्रवाई हो रही है वैसे उन अपराधियों के साथ कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है?
जैसी सब अपराधियों के साथ कार्रवाई होती है वैसी ही कार्रवाई की है और जो भी नाम है वो उजागर है।
खरगोन का एक इशू प्रदर्शन किया है मुस्लिम समाज की, उस पर सरकार का क्या
भ्रमपूर्ण स्थिति शायद वहां हुई होगी, जिसके लिए कल एस पी को उन्होंने ज्ञापन दिया था और एस पी ने वो ज्ञापन लिया है। स्थिति अब सामान्य है, कोई दिक्कत नहीं है।
कांग्रेस आरोप लगा रही है कि के द्वारा वो बी जे पी के कारण हुआ।
अच्छा, अदालत में कौन गया था आप बताओ? बी जे पी गई थी। बी जे पी चुनाव में गई थी, चुनाव से भागी कांग्रेस।
जब भगोड़े बन के आप अदालत जाओगे तो परिणाम तो जो आना है आपके सामने है, तो दोषी कौन हुआ? हमने तो चुनाव की घोषणा कर दी थी, चुनाव प्रक्रिया प्रारंभ हो गई थी। इनके बड़े बड़े वकील, इनके बड़े बड़े कार्यकर्ता विवेक तनखा जी, सैयद जफर जी, जया ठाकुर जी, अदालत में तो ये गए ना, गए तो परिणाम तो आया नहीं इनके अनुकूल, जो था वो और चला गया। और कांग्रेस के ये जो भी नेता है, आप देखो महाराष्ट्र में भी यही हुआ, वहां तो कांग्रेस की सरकार है, कांग्रेस की सरकार है, फिर वहां ऐसा क्यों हुआ? इसके जवाब नहीं है। आरोप भारतीय जनता पार्टी पे लगाने से कुछ नहीं होगा मित्रों। तीन तीन मुख्यमंत्री दिए हैं हमने, माननीय उमा भारती जी, माननीय बाबूलाल गौर जी, माननीय शिवराज सिंह चौहान जी, तीन मुख्यमंत्री हमारे प्रधानमंत्री हैं। ये कांग्रेस और ये कमलनाथ जी, मुझे ध्यान है यही कमलनाथ जी थे जब आदरणीय सुभाष यादव जी मुख्यमंत्री बनने वाले थे और उनके साथ में धोखा किया। अरुण यादव जी को हटा के अध्यक्ष बने हैं, ये टिकट नहीं दिया अभी लोकसभा का अरुण यादव जी को। ये वही कमलनाथ जी हैं जो पिछड़े की बात कर रहे हैं। एक भी मुख्यमंत्री कांग्रेस ने पिछड़ा नहीं दिया, एक भी नेता प्रतिपक्ष पिछड़ा नहीं दिया। हमने तो विक्रम वर्मा जी से लेके सेजवार तक पिछड़े एस सी तक नेता प्रतिपक्ष दिए, इनने एक भी नहीं दिया। लेकिन बात पिछड़ों की करते हैं, गले लगा के पीठ में छुरा पिछड़ों की घोंप देते हैं।